दो वे फावड इस तोड़ा बहुत-बहुत स्वागत है मैं तोड़ा होस्ट हर्जोट सिंग इस विले एलेक्शन दा सीजन चलदा पर है और असी इस इलेक्शन प्रोसेस नू समझन वस्ते और एक इनफॉर्म चोईस करना स्ते इस नवंबर वेच असी इस इस मुल्क दी सियासत नू होर अच्छी तरह जानना चांदेया अच अज आज आसी इस मुल्क दे कुछ मुडले सिदान्था नू समझन लई सदार रविंदर सिंग तनेजा जी नों लेके आया हैं जो की जिते सिखी दे एक स्कॉलर और और इस मुल्क दी पॉलिटिकल हिस्ट्री दे वी स्टूडेंटन रविंदर जी तोड़ा बहुत-बहुत स्वागत है तैंक जी जी बहुत-बहुत मेरबानी मनों बहुत खुशी है तोड़े नाला के थोड़े विचार बटांदरा करंदी रविंदर जी आसी मोसली इस मुल्क विच इमेगरंट सां और जिते साड़ी बेसिक एजुकेशन इस मुल्क तो बाहर हुई है एक बड़ी इंपोर्टन्ट एक सब्जेक्ट जड़ा से मिस किता है ओ हैगा सिविक्स था आज असी चांदेया की तुसी सानू ओ जड़ा थोड़ा बैकग्राउंड है इस कंट्री दे थोड़े फंडमेंटल्स कुछ बेसिक आइडिया जिना दे ओपर एक कंट्री बनी दिया है उन्हां दे नाल थोड़ा जानू कराओ उन्हां वारा थोड़ी जी लाइट पाओ सब तु साथ वदी जी डी डी डीबेट जी देख दिया दो पा इन दोना पार्टी वेच र Republicण पार्टी और डेमोक्राटी पार्टी वेच और इस विले एवन विदिन देडेमोक्राटी पार्टी ओ है गीये की सरकार किना रोल होना चाहिदा तोड़ी आम लाइफ वेच तोड़ी एकॉनमी वेच तोड़ी डेली डिस्कोर से लाइफ था उस दे वेच की ओरीजिनल फाउंडिंग प्रिंसिपल्स ही गे और वो प्रिंसिपल्स की में डिवलप होए इस बारे तुसी आज थोड़ा चानना पॉसरना मैं अपने बलों पूरी कोशिश करांगा नियु किए एक इंट्रेस्टिड स्टुडेंट था अमेरिकन पूले थे की अपने लों पूरी कोशिश करांगा ऐसंची में तुप ल्ग प्तृशन आज सांची ना जरूर तो से गाल कीती है कि गवर्मेंट दे साइज दी लिमिटेड गवर्मेंट के सरकार कितना दायरा होना चाहिए दा जड़ा है इन्फुनुएंस या उदा साइज उन पहले गालते है के सरकार किने को बड़ी है यहां चोटी है एदे माप डान की ने वो भी मिक्स होंदे रहे हैं देने पर ऐसी आइडियास पे जाहिए के जो ए लिमिटेड सरकार दा आइडिया है लिमिटेड गवर्मेंट दा एक कोई आजदा नहीं है एक डिबेट जड़ी है एक्चली मुटों चल दी आ रही है 1776 तो जदों के declaration of independence, the articles of confederation लिखे गा इसा ते मैं दो आनों उते पिछे लाय जानना मा के ओदू एक क्या गया सी के these truths are self-evident, we hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. केंदा पाव है कि सारे जड़े इनसान ने ओना वे कुछ बुन्यादी हुकोग ने जिना दे कोई किन्तू परंतू नहीं हो सकती ने नैच्रोल हना रहे की अन एन life, liberty and the pursuit of happiness. So, मतलब है कि your right to be a person, अजादी और तुसी चस्तरा में आपना जो है बेतरी समझ देओ, अपनी life दी, ओ तुसी. रविंदर जी, इस point एक थोड़ा चानना होर पाई है, असी अपने धर्शकानों दसना चाहंगे, कि ए जड़ा American independence है, इसनों बड़ा revolutionary मन्या जानदा है, इसनों American revolution क्या जानदा है, और उस revolution दा एक पार्ट ए है, कि ए जड़ी declaration of independence है, एक कैंदी है, कि इनसान दे जड़े rights ह जेनान हुने रविंदर जी ने दस्या, इन एलिनेबल राइट, एक किसी सरकार तू नहीं आंदे, एक किसी constitution तू नहीं आंदे, ए तोड़े natural rights है, ए तोड़े जस्ट इंसान होंदे, जेड़ी fact है, उस दे नाल ए राइट हर इक नुवन, और ओ केड़े तिन राइट से रह life, liberty and pursuit of happiness. जी रविंदर जी. जी, जी जड़ा आइडिया है, ए रेवलूशनरी आइडिया है, जी, ए सानु जी समझना पवेगा कि जड़ी ए लिमेड गवर्मेंट दी आइडियोलोजी है, ए जैफरसोनियन थाट दे विच, विचो आंदी है अमेरिका वास्ते है, तॉमस जेफरसोन जो कि तीसरा प्रेजिडेंट सी, जिनने डेकलरेशन अव इंडिपेंडेंट्स दा दागुमेंट तियार किता होना नाल पर उन्हें लिखेया, जे देखना पएगा कि युण लिया आइडियास कितो है सानु जिजड़ए। ये आइडियास ने, जिड़े जिड 17th और 18th century Europe दे विच जिदा प्रभाव सारी दुनिया दे विच पया आसी देखना चाहिए था सानु कि भी fundamentally enlightenment दे ओकेड़े ideas हैं जेड़े के Jefferson ने अपनाए और declaration of independence हो ना नो जेड़ाए के पाया जो सानु थोड़ा त्यान करना पएगा के इस enlightenment दा जो कुछ मुडले सिदान्त ने ओए है के पहलो enlightenment दे दुरान और उसको पहलो जो political structure सी यूरुबा ओ बेसिकली मौनर की सी मतलब एक एक राजा सी और एक मन्निया जानदा सी के इस राजे दे divine right सन। मतलब है के उत्तों ही तुरों कोई मतलब है शक्ती लेके आया है रबों के जिदे नाल ओदा बाकियां इंसाना दे उत्ते एक पूरा control है तो बाकी जड़े लोग ने ओना जो status है जो station है ओ फिक्स्ट है लाइफ दे अंदर ते ओस station दे विच ही उस दाइरे दे विच और रहेंगे दूसरा है कि इस डाइरे दे विच रहेंड करके जड़ी एक आम बंदे दी economic जो दी activity है ओ भी राजे दी ही मननी जान दी है उस दी जड़ी सोच है ओ भी जो राजा उन्हों अलाव करता है ओ दी status बारे उत्षों तक ही सीमत है जी सो एक आंदा आइडिया एक फिक्सट आइडिया आंदा है कि युनिवर्स जड़ा है ओ फिक्सट है गया है उदे विच साड़ी जड़ी करती है इस सेंटर है कि पर इंलाइटनमेंट दे नाल नाल कोपरिनिकस केपलर गैलियो इन अदे जड़े डिस्कावरीज हुई है उना ने एजड़ी फिक्स्ट सांग सोच सी उसनों हला के राह दिता जी उस दे नाल नाल क्योंकि उस फिक्स्ट सोच दे नाल राजा और चर्थ जुड़या हुया सी इना दे वी किंतु परंतु होने शुरू हो गई सो इनलाइटनमेंट विच्ट जीड़ा चीफ आइडिया सानों आंदा है वह है दी सवरेनिटी उस रीजन कि हर एक बंदा जो है ओ अपनी डेस्टिनी दा मास्टर है वह किसे राजे दे नाल इस तरह मतलब है कि वह सर्फ नहीं आगा राजे दा इन अदर व की जी इंग्लिश फिलासिफर जी और ओने और रूसो जेने सोशल कांट्रैक्ट लिए है इना दो बंदेयां दे खास करके जॉन लॉक विजड़े आइडियास ने वो सिद्दे जेफरसन ने अपनाए वो कियां लॉक कहनदा है कि जदो बंदा पैदा उन्दा है जिसना कि कि उसी क्या और तोर दे उते अजाद है लेकर ऑपनी सरक्षा भी हातर सिक्यॐरिटी देखातर सिरफ सिक्यॐरिटी वो दूसरें देनाल एक साझ पंब है कि असी राल के एक सरकार बना लेने जैडी के साढ़े सिक्यॐर करेगी साढ़ी पिजिकल सिक्यॐरिटी नो इस तो परे वो सरकार दा कोई साधेते लैना देना नहीं है, so it is more a question of what is the government not going to do, rather than what is the government going to do, so it is John Locke तो आए नहीं है, कि all men are created equal, इस दा जड़ा reference है, ओ ए हैगा कि कोई divine right किसी राजेदा नहीं है, कोई राजा तोड़े उते नहीं है, we are all equal, right? जी, जी, और उस दे विचू एक बड़ी जड़ी important crawler ही निकल दी है, कि तो नू गवर्न करन वस्ते कोई higher power नहीं चाहिदी, तोड़े तो कोई superior बंदा नहीं चाहिदा, तुसी आपस विच ही कठे होके, राल के अपने आपनो गवर्न कर सकते हो, जिस दे विचू representative government, जिस दे विचू democracy निकल दिये, दूसरी, जिस दे बेसिक आइडिया, मतलब मुडली सोच है, क्योंकि तुसी देखो, एस मेले जड़े अमरीका सन जड़े लोग, और एक राजे थे खलाफी लड़े सन, जि जॉर्ज दे थर्ड दे, सो इना दी जिन्नी सोच है, और एक जड़ी आना monarchical system of government दे खलाफ है, जिए, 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 बेसिकली, ए इना दी पेसिस है गी है, जिए, और जिए दूसरी गल बड़ी important तुसी मेंशिन किती, नेगेटिव डिवी, जिड़ा American Constitution है, ओ एक नेगेटिव डॉकुमेंट है, जिवें राविंदर जी ने दस्या कि हर बंदे दे मन्या गया कि उस दे कुछ हाकन, ओ हाक सरकार देंदी नहीं है, सरकार दा कम है उन हाकानों प्रोटेक्ट करना, और ऐसा कोई कानून नहीं बनाना, जो हाक उस देन ओ उस तू छिल लिते जान, जिवें राविंदर जी आसी फर्स अमेंडमेंट वे किये, ओ कहन दा कि दे गर्मेंट शेल नोट मेक एनी लॉव, टेकिंग अवए दर फ्रीडम टॉफ रिलिजें, फ्रीडम ओफ एक्स्प्रेशन, ओ राइट तो अनू कोई दे ने रहा, बट एक ठल पाई जा रही है कि सरकार कोई एदादा लॉव नहाब नाए, जो की तोड़ा ओर राइट त तो इन्फरिंज करें, is that right? कि टॉविस जेफरसन ने अपनाया, और उसे ने ओधे तहत जड़ी है, डेकिलरेशन ओफ इंडिपेंडेंस लिखी, जी जी जी, राविद्दर जी ए बहुत एक इंपॉर्टेंट गल तुसी सानु दसी है, और एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्टार्ट है गा इस डिपेट असी एक गल जारी रखांगे, एक छोटी जी ब्रेक दे बाद, तुसी वेखते रो, दो वेफ फॉर्वर्ड दो वेफ आवड़ीज थोड़ा फिर तुस्वागत है, मैं थोड़ा होस्ट हर्जोत सेंग, राविंदर जी आसी तुसी सानु ए जड़ा मुडला कॉंसेप्ट है, ओ समझाया और की एक्सपेक्टेशन है गी एक गर्मन तुम, बट आसी एक वेखिया की शूरू तो ही, रा हो शुरु हो जान दी है, असी जेफरसेन वेच और जेडे अनऺे ऑनादे सेक्रीट आफ ट्रेज्डिस एड, अलेक्सेंडर हमिलटन देनाल, और जैडिविजन है, बहुत पहली ज जेडी प्रिजेशनी बन दी है, उसी वेच वेच वेच-उसामने आना शुरू हो जान दी है सानों दसों के कि फॉट कि में डिवलप और कि में डिवर्सिफाय हों दिए दो सेक्शन जान तो पहलो मैं पॉइंट आउट करना चाह मगा कि असी गालते की ती है ना कि ओल मैंना री प्रियेटिड एकुल जी लेकिन कुछ इंटर्नल कॉंट्रेडिक्शन ने जड़ियां क हिस्ट्री दे अंदर अंदर दा विरोधा पास है जी नाल दे नाल चलता आ रहे है वो की है कि जदो केंदे ने कि ओल जदो जदो जैफरसन लिखता है ओल मैंना ग्रियेटिड एकुल जी वो दरसल एक पर्टिक्लर काइंड ऑफ बंदे दी गाल कर रहे हों वो हरके से दी ग पुरी कीमत पुरा बंदा भी नहीं से उस्विल जी जी विज विज ओली थ्री फिट्स ऑफ परसन जी सो एंसान नों याद रखना पहेगा कि अमेरिकन इतिहास मुट तों ही इस विरोधा पास तो शुरू है जी और ओ अज तक चलदा आ गया है इसाइड आम सॉरी जी मैंक अनुका मांगा कि इत वस ओनली दिलैंड अरिस्टोक्रसी एग्जैकली जी वुट एक्षिली फ्री इन फैक जे तुसी वाइट इमिग्रेंट हैगे हो तो अनुकोई अधिकार नी वोट करन दा एक गल याद करनी पहेगी कि जेड़े पहले थे मुडले फांडर्स ने एक प्रिक्लर एरिस्टोक्राइटिक क्लास दे बंदे ने एह हाईमाई एन आदे ना कि थल्ले कुई आम बंदा नी सी आंदा यह सानुकुल पूलानी चाहिएदा क्योंकि एन अधि जेड़ी सूज बूज ओड़ी है काफी यूके दी एरिस्टोक्राइसी ना रल दी है जो एज एड़ी गाला है रांज राइट थू अमेरिकन हिस्ट्री हों तुसी बनों पुच्छा सी के भी मुड़ तोई एक जो है डिविजन है थिंकिंग विच सोच विच ते ओसी देखांगे कि ओदे वास्ते सानु अमेरिकन हिस्ट्री नों सहजी सहजी तै करना पहेगा दिविज जोर्ज वाशिंटन जेम्स मैडिसन एक पासे दूजे पासे टॉमस जेफरसन प्रिमरी इना दो एजड़े दो तड़े बन गए सान। सून आफ्टर बाइट ने तड़े बन चुके है सान। क्योंकि दिखो 1776 दिविच ते सिरफ आर्टिवस अर्टिवस अर्टि इन कॉलनीजिए एक जिविचार तारामा जेडिया ने प्यदा हो जेफरसोनियन एक जिन्वस है मैडिसोनियन या है मिल्टोनियन ठिक जो जेफरसन जो है वह ही बिलीज इन एव सौट आव विलिज रिपबलिक इफ यू एगरेरियन एक औरी एक जो देविच लैंड अचलिटर हो वे गवर्मेंट बाइब बाउट वीख हो एग्रिकल्चर बेस्ट एकॉनमी हो एग्रिस्टियन वैल्यूस हो दूसरे पास से हैमिल्टन वर के बंदे उठ तोड़े जे अरिस्टो क्राटिक संग इन दे संस्की और अरिस्टो क्राटिक हो दे नाल-नाल मर्किं अचलिटर बंकिंग फर इंडिस्ट्री तो यह दो जडिया ने ना डिवर्सिटी और तिंकिंग इस शुरू तो ही शुरू हो गई यान अगें असे फिर थोड़ा चाना पाइए साड़े व्योजनों संजन दे लोड़ है कि जड़े डिपार्टमेंट ओफ कॉमर्स डिपार फाउन्डिंग फादर्स से गे उना दे ए प्रिंसिपल से गे जहे रविदर जी ने दशेया कि किनदा गर्मंट दर रोल होना चाहिए और अगें एक बड़ी वड़ी जडिया डिपेट सी कि जडिए एक सेंटर 계लमकर तेरह स्टेट से गिया जडिक सेंटर गर्वर्मन्ट है उस दे किन्नी पावर्स किन्ने हाक होने चाहिए और एक ऐसी डिवेट है जो हाली तक चल दी है जद भी कोई तुसी गाल देख दियो से रिसेंटली देखिया प्रेज़ेंट ट्रांप ने कुछ ओर्डर्स किते कि बही एदा करना है आपक करोना दे दोरान ते स्टेट्स ने किया कि बही नहीं तोड़े कुल ए अथौरटी नहीं है सानु एक क्यांदी ए जड़ी अथौरटी है ओ स्टेट्स थी है ते रावद्द जी सानु तुसी तो हिस्टॉरिकल परस्पेक्टिव थोड़ा दसो कि कि वे एडवलपेंट्स होई हैं और कद कद सार्cida कुछ आए जी तुसी सेवंटीन अर्थिकad र legit टेट प होग्रटी कि स सरकार बाह्चर की तुसी नहीं हो अधार्टी कवा परस्पेक्टरेशन oh rep तेरा उन प्रोविंसेज ने जिना उसी स्टेट्स भी कह देने हैं, उना दे अंदर मसायल पैदा हो गए ने, because everyone is independent, तो उना नू एक तरह कोल लियान वास्ते, ए आर्टिकल्स अप कांट्रिडेशन रिखे गए, पर तुसी structure देखो दो, कोई फेडरल ब्रांच नहीं सी, कोई जुडिशल ब्रांच नहीं सी, सिर्फ एक Congress सी, तेरा States दी, कोई common currency नहीं सी, कोई taxation नहीं सी, nothing, so the point was, कि असी सिर्फ इतना चानने हैं कि States जिडियाने आपस विच एक commitment करन कि भी असी एक loose union है गए हैं, so until 1789, so फिर उस तो बाद, एजड़ा कम शुरू हुंदा है, सिर्कार दे स्ट्रक्चर नो बदलना, देखो हुंदा किया है, कि बार दियां forces काम कर दियां तोड़े थे, और फिर उस दे नाल नाल, तोड़ी सिर्कार दे स्ट्रक्चर भी बदल देंदा, तोड़े अधारे बदल देने, वह यो कुछ ऐस मुलक वीच भी हुए है, सो शुरुआत दे confideration नाल हुई, constitution क्यों बनाना पाया गया, वह इस कार के बनाना पाया गया, बिकॉस बॉस्टन के विच शेर्स रिबेलियन हो गया, वह क्यों होया, क्योंकि जो रेवलूशनरी वार होया, जिसे कार के इना नूँ अजादी मिली, ब्रिटिश क्राउं तो, ओधे नाल ना थे, करजा वड़ा चाड़ गया सी, करजा चाड़ गया, क्योंकि फार्मर्स ने अपनी फार्मिंग बांद कारती, लोग का ने बांद कारती थी, इना ने बगैर थी, उन देखो ना, स्टेट्स को मतलब है, कोई फेडरल गवर्मेंट ते है, नहीं कि उनन पैसे देदे, जिस वेले खतम होया, रेवलुशनरी बहुत है, स्टेट्स जिडिगा ने एना ने पैसे देन तो मुनकर हो गए, क्योंकि देवस नो यूनि, देवस नो सेंटर तो फोर्स देशू, ओ देना नतीजा होया कि ओने रेबैलियन कार दे थी, और रेबैलियन देना होया कि उसके लिए नुकसान बढ़ा है, फिजिकल नुकसान होया, तो इस करके एचीज रियलाइज होई, इना फाउंडिंग फादर्स नो, कि साड़े कोलते हैं, ना कोई पैसा मतलब देन दी ताकत है, और ना अपने आपनो डिफेंट करन दी ताकत है, यह कोई उठपवे इस तरहां, क्योंकि हर स्टेट कोल अपको अपनी मिलिशिया सी, पस सेंटर इच कोई फोर्स नहीं सी, so you see how this develops, right, you may start off with the idea कि यह सी फेरल ब्रांच रखनी कोई नहीं, a Congress is good enough, but within a matter of 10 or 13 years, you're already shifting from a political document to in fact an economic charter, which is what the U.S. Constitution is, okay, अच्छा, ते इस दे विच भी फिर भी शुरू बिच देख दियां कि एक लिमिटेड रोल है, बड़ रोल है, वद्दा चला गया, is that right to say? बिल्कुल, that is what I am trying to say, उन्से देखो, कि जदो 1789 विच, जदो U.S. Constitution ratified हुए है, वो एक government नो, मज़िदी गाल ने है कि उनने बड़े सारे responsibilities गवर्मेंट दिन कहती हैं याने, पर उनने एक ही दस्या के होनियां के में, अच्छा, उनना ने कहा है कि जदी government है, वो commerce नो regulate करेगी, not only interstate commerce, but foreign countries ना, वो केंदेने कि जी, they have to make uniform bankruptcy laws, वो केंदेने कि तुसी के currency बना नहीं है, जदी कि सारे पासे चाल सके, राविंदर जी, आशी तौड़े ना ले गल जारी रखांगे, एक छोटी जी ब्रेक दे बाद, तुसी ब्रेक दे रो, the way forward. The way forward is तौड़ा फिर तु स्वागत है, मैं तौड़ा होस्ट हर जोट सिंग, राविंदर जी, ब्रेक दे जानतू पहले तुसी सानुद्दासरे सी गए, कि कि में केड़े रोलन जेड़े सरकार दे वद्दे गए, जिसनल सरकार जेड़ी है, ओ वद्दी गई, हिस्टॉरिक जी, मैं सिर्फ एनी गाल कह रहे है, साथ, कि मतलब दे 1776 दी डेकलरेशन तौब साम वी साला दे अंदर अंदर, फेडरल गवर्मेंट दा रोल बदल गया, क्योंकि एना ते बार दे जड़े कहीं फोर्स ना एक्ट कर दिया ने, एना ते प्रेशर पहंदा जिसनल मैं जी, मैं सिर्फ गवर्मेंट सदनल वस डेगल एक्ट व्लिय कांबरेशन ना प्रदी चौपि आश पराज में, इंदर दूप्रिष तक तक तुसी देख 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 कि सरकार और जो है, इनमेश्ट हैं ऑगी है, इस थे इंडर फ्रॉब्लम ज़ुज और दूसरा बदा मु बीगाल असी जड़ी चुरू कीती है, which has played a very prominent role is slavery. जी, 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 रवेंदर जी तोड़े तूँ असी जानना चांगे, जद एक country स्टार्ट होई है, ते इथे political parties दा जड़ा concept ओ नहीं सी, जड़े first presidency के Washington ओ किसी party नों बिलॉंग नहीं कर दे सी, और उन्हाने दो opposite thoughts, Hamilton और Jefferson नों दोनों कठे रखे सी अपनी cabinet वेच, कि भई तुसी के दरे आडड़ना हो जाओ, अगर आसी दो political factions दे वंड़ गे, ते साड़ी जड़ी stability है, उस दियों पर खत्रा पेगा, ते फिर किमें develop होया टू पार्टी सिस्टम इस country चांट्री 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 चांट्र चांट्री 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 distinctions. But by 1800, there was a very solid and a very bitter division between Jeffersonians and the Hamiltonians. By the time that Jefferson became the third president in 1801. In 1812, in 1812, there was a war in England and all, because there were children that the Americans knew that we need a strong center. Because you have to realize that the European powers, the only thing that now is colonized. Even after this. So, 1812, after 1824, there was an election. There were three people. John Quincy Adams, John Adams, Andrew Jackson and Henry Clay. Andrew Jackson got popular vote. John Quincy Adams got Electoral College. That was the House of Representatives. And John Quincy Adams in 1812. And John Quincy Adams got the president. Andrew Jackson, who was a general and was very popular because he was a hero. He was a corrupt bargain. He was very mobilized on the ground. What he started doing was he started saying that the people who have voted in 1824. So, 1824 in 1828, he was a leader of Andrew Jackson. So, Andrew Jackson is the root of the current Democratic Party. Because he has given some party structures, in the period of so-called Jacksonian democracy. So, the Democratic Party that they have moved in the period of so-called Jacksonian democracy. So, that got extended. So, that's the major thing to know about the period now. If you want me to about the Republican Party. Yes. Briefly, 703. So, Republican Party. So, Republican Party. Democratic Party. Yeah. Speaking of Standing जर्दे के जी हिगे जिया जर्धादे जर्धा विखजा अन्टेर्वा का विजगे अन्या बाउन्टय्स नहीं पर इनकी उपूदे के नहीं जा इनिए το 這個 गार या। आच उद्ध़ एन्टापॉन intent आचा है. जड़ी की है गिये हो ना कॉटन जिन कर जड़ी एदा इंडस्ट्री कॉटन दी ओदे विच एक रेवलूशन आया ओदे चासी नहीं जा सकते but the idea of mass manufacturing of textiles in the UK because of some inventions made the south a very big market for cotton so slavery जड़ी issue 1776 जड़ी विच गुफटबू हो रही सी के भई ये अपने आप जड़ी है खतम हो जाएगी और जड़ी है और नो एक वदा मिल गया because you couldn't find cheap labor cheaper labor than the labor you owned ठीक है जी so एदे नाल नाल एक north which development हो रही है industrialization at the same time who are who actually are threatened by the plantation people in the south because north दे विच जड़े ने immigration आ रही है गी है बार हो ओना दी सोचनी थोड़ी अड़ है तो कर दियां करांदियां होया कि 1830 दे अंदर एक Missouri agreement होया वह की agreement होया कि जड़ी expansion होनी है westward from you know Mississippi वगारा तो ओथे जड़ी है नविया 1850 जड़े के जड़े फेडरलिस्ट सान या दुझे ते जड़े ज़े सान उनना विच बहुत राड़ां लेंदी हो कीसी के ओड़े सोना ने रपील कर देता Missouri Act नो कि भी होन जड़ी स्टेट जमें मी चावे if it wants to be a slave state it can be if it wants to be a free state is to payda on the Republican Party that has people like Abraham Lincoln the modern Republican Party pre-Trump Republican Party that starts from Abraham Lincoln Republican Party 1857 1858 which bunny and Wisconsin which 1854 there which in fact in नदी पहली meeting हुई है Ripon, Wisconsin है ते फेर नदी पहली जड़ी convention है ओ फिलिदेल्फिया चो ही 1856 and then they actually in अदा जो उस्विले सी resolution हो है सी that anyone who is for the Missouri compromise against the Kansas-Nebraska Act ओ सादिनाल आखे आपे ओनादा प्लैफोर्म ही है इसी कि भी तुसी एजड़ा एक्ट रिपील कीता है यह नो रिस्टोर करो वी दो नाट वांट स्लेवरी और जड़ी स्लेवरी दी एवलिशन है उस दा बहुत वड़ा रोल है अब्रहाम लिंकाई स्टेट्स उसले स्लेवरी अलाव कर दिया सन्साओधी स्टेट्स और नौर्थी स्टेट्स जड़ी अलाव नई सिन कर दिया है उन्हें अल्रड़ी स्लेवरी प्रोहिबिट कर दिती सी की बट अबरहाम लिंकन दे अंडर ओ एक अमेंडमेंट करके पूरी कंट्री विच्छ स्लेवरी खतम करना चांदे सन्झ जिसनू कुछ स्टेट्स अपोज कर दिया सन्झ इस ग्राउंड ते कि जेडा फेडरल गर्वर्मेंट है ओ सारी कंट्री वस्ते लौ नहीं बना सकता कुछ स्टेट्स अंजडियां ओ अपने वस्ते स्टेट्स ओ ही लौ बना सकती हैं ते ए जेडा फाइनली अमेंडमेंट 13 अमेंडमेंट आई और ए लौ बनेया कि सारी कंट्री विच्छ स्लेवरी खतम किती गई इसदा किना वड़ा ऊड़ा रोल है फेडरल गवर्मन्ट तर रोल नूं इस कांट्री वेच्छ विदानास ते उस बारे सांवींडमेंट दसो ठोड़ो और तैखो गालीयािकर ने इस तो पहलो तक ही फेडरल गवर्मेंट तर रोल बहुत बद farm in. क्न जिन तिन caucuses entre यह नहीं नहीं, the growth of the government, it's being forced pretty much, one is the outcome of the industrial revolution that is going on, नाल नाल जड़ा चाल रहे है, दूसरा है, the western expansion, जडी हो रहे है, टीसरा is the building of the infrastructure that has to happen, So, up to 1815, 1816 and beyond, the government is very active in building out the canals and the bridges and the roads and what have you, जड़ा मी, infrastructure, transportation बनानी सी, उड़े विच्छ, they had taken the view के ए सरकार काम में, that they have to do it. So, ए जड़ चीजां होंदियां, जड़ों के industrialization दे नाल नवियां, एजाद होंदियां ने चीजां, उनानों के में control करना है, उनानों के में standardize करना है, एक pressure है, growth दा दूसरा pressure है, सो मेरा कैम दा पावे है के बाए दे टाइम लिंकिन वार सरकार अल्रेडी काफी अपने पारे फला चुकी हो, जी जी जी, रविद्दर जी आसी इस बारे गल continue रखांगे, एक छोटी जी ब्रेक दे बाद तुसी वेग दे रो, दो वेफ आवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर धर टूण श्वागता है, मैं थोड़ा होस्ट हर्जोत सिंह, रविद्र सिंह आज सानू बड़ी डिटेल वाच बड़े ईपस्पेंशन, गल्supp przesaisनन उसनों साननों जानू कराया है उसनाल कि किवें किवें गर्मन दा रोल जड़ा वद्दा गया है मैं तानू इथे दसना बड़ी इंट्रस्टेंग 1830s 40s तक जड़ा गर्मन्ट सी गा ओ स्कूल भी चलांदा हक नी सी रख़दा वो कहते हैं कि एक्स्पैंशन है गर्मन्ट दी 30s 40s ज चुरू है मैसाचूसेट्स तू और फिर लेटर इट वस टेकन आराउंड अ कांट्री और एक बहुत वड़ी जेडी कॉंट्रिबूशन है अब रहाम लिंकन दी अधर देन स्लेवरी नू खतम करंदे 1862 विच एक मॉरेल लांड आक्ट आया सिगा जिस्दे विच फेडरल देती गई पब्लिक कॉलेजिज लई एक इन्डी हिस्टॉरिकल चीज है क्योंके हाइर एजुकेशन पहले जेड़े अमीरा दे बच्चे अरेस्ट्रोक्रेट्स दे बच्चे ओ कर दे सिगे 1862 दे बाद जद आम बंदा उन पब्लिक कॉलेजिज तू हाइर एजुकेशन ल स्पोर्ट सर्विसेज हों दियां सेक्रिटेरियल सर्विसेज और सारी जडी जॉब्स और क्रियेट हों दियां और कि में 1862 दे उस आक ने बहुत वड़ा रोल प्ले किता ते ए सारी डिवलप्मेंट्स अगले काफी चिर तक फिर रिपब्लिकन पाटी ने डॉमिनेट किती यूस्दी पोलिटेक्स उसनु बाद तुसी नेक्स किस चीज नू लैंदमार्ग डेवलप्मेंट तेख दियो रविंदर ची देखो इसरा है कि तुसी बिल्कुल दुरुस्त गाल किती है बट संवे भी याद रखना चाहिए है कि पाट अट प्रेशर ओं लिंकन जी वस न विद जी ने तुच्छ इन एंप्रेश बाद बीज्च्छ आ थे ने की तुच्छ ओन के घंट टुच्छ की खाट म टीटी चाहिए है रखना क्या तर ची बाद बार्ट अवर्ट शुटीज अन टेखना पर टीजवार्ट मैं एकी खावंगां के अट सिब बार प्रुन वा Wilson and Grover Cleveland, Republican Presidents रह नहीं और इस दुरान होया की है कि यू बगिन टु सी एक ते देखो दो पैरलल चीजां चल दिया नहीं, एक ते रीकंस्ट्रक्शन एरा है, दूसरा जेम क्रो एरा नाल चाल रहा है, ठीक है, आफ्टर देखो दूसरा जेम क्रो एरा नाल चाल रहा है, ठीक है, but also the development of industry, the rise of the so-called robber barons, concentration of wealth, and so on and so forth, ते ओ चल्दा चल्दा जदों आया है, अब आफ 1873-74 देखो जदों ही कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोफ 1873, जदों ही होया है, जदों ही आम तोर थे सर्कारां बदल दियाने, जदों ही आम तोर ते सर्कारां बदल दिया आगया, फिर जदों विलसन आया, उनने सर्कार दा स्ट्रक्टर और सर्कार दी जो पहुंच है, बहुत वदाई और इंस्टिशनलाइज कराई, जदों ही लेकिन उस तो बाद फिर डिपबिलिकन सर्कारां आगी हैं, हूवर दियां ते कोलिज दियां, फिर आगया डिप्र आपलेश लेकिन करना में, लिक उस्ट दो झाहते हैं, बहुत जए रिचोंड फिर टी डॉचारी अ था मुटर्शनलाइज करेंग उसकोने लिचारे में, आपलेश हैं, आपलेश दोंढेशिक अनलेशाएं, बहुत्व संथिरूच दोंदीच कर दोंड़ दोंड़िकन में मॉर्गन्स ने सारी मैंने बड़ा लंबा इतिहास है रविंदर जी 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 इस इस इतिहास बारे ज्यादा डिटेल इज गल करंगे मगर व्यूर्ज नो क्विकली दस दिये कि एज आप री तक्रीबन रीकंस्ट्रिक्शन दे बाद दा पीरिड अराण 1870 तुझा के 1900 तक दा पीरिड इस तुन दा गिल्डिड पीरिड के एंदेन युएस वेच और एट टाइम सी गा फ्री एक्नॉमिक ग्रोथ ता बड़ी जयादा ग्रोथ होई इस कंट्री वेच कुछ लोगां दे हाथ इस कंसंट्रेटेट सी की पैसा पावर और कुछ चीजां रेल्वेज उसले डवलप होए कुछ ट्रस्ट बन गे और उन्हानों कंट्रोल करन विच फिर जड़ी फेडल गर्मेंट है उस दा रोल जड़ा डवलप होंदा है जड़े टेडी रूजविल्ट सी गे उन्हान ने उस देज काम किता विलसन ने उस देज कुछ अचीव किता फिर तुस लुष गे उन्ही सो तेरा तुला कि अंचीव को लिए लीघ उन्ही सो बारांद देज कि उस दो प्रिस ऑट ने इलेक्शन भी उस दाविल्सन जी अपना रोल अपने बारे अलग देखन लग पहन दिये, भीयाद है असी गाल किती सी शुरू विच कि भी सरकार दा सिर्फ काम इन है कि एक आम बंदे नो सिक्यूर रखना, यह जड़ी सरकार देख रही है कि यह असी सिर्फ सिक्यूर फिजिकली नहीं रखने, असी आर्बिटर बन गए हैं of allocation of resources, we are going to have the last day in how resources within the economy are going to be allocated, because असी eventually सिर्फ फिजिकल सिक्यूरिटी नहीं असी economic welfare भी बंदेदा जिड़ा है, असी ओवी अपना लिया है, जी जी और अबिदर जी और समझना बहुत जरूरी है कि कि में ओ जड़ी और रोल वद्या हुआ है, और जड़ी regulations थोड़ी आई है, और कि में deregulate कर देन President Hoover, जज़ी करके 1929 वे जाके आसी देख दिया है कि the Great Depression आंदा है, उस तो बात जड़ा government दा रोल वद्या है, उस तो जड़े banking laws जड़े आज तक चल देन, इस country वीच, ओ FDR जाके 1930 वीच देन देन, उस तो पहले कोई banking दे ओपर भी federal regulations नहीं है कि, जड़ा government दा कम है, welfare देन दा, social security दा कोई concept उस तो पहले नहीं सी, जड़ा government तो अनू कोई check देन दी है, तो अनू unemployment benefit देन दी है, तो अनू snap दे जड़े benefits हैं, इस सब जाके start होंदा है, FDR दे बाद एक new deal लेके आये सेगे, और उस दे वेच government दी बहुत ज़्यादा expansion होई है, लोगा ने उसनों challenge किता कि भई, एक बड़ी slippery slope है, साधी freedom जड़ी हैं, और साधे तू लई जारी हैं, एक बहुत वड़ा chapter in itself है, आसी इसले program दे end ते आगे हैं, आसी इस समाइजाधत नहीं देंदा, इस ना लविंदर जी नूँ फिर request करांगे, उनना नूँ असी फिर इते ला के आंगे, और इन 1932 दे बाद दी जड़ी developments हैं, जड़ी आज तक असी जिजदी direct जिजदी चाया वेच असी जीन दे पे हैं, और ए जड़ी सारी लड़ाई है, दोनों तड़ेयां दी, और उन developments दे around है ते असी इस नूँ होर समझांगे, और सानू होर इस दे बेच जड़ी political developments हैं, किवें किवें government दा, central government दा role, civil rights act, voting rights of 1965, क्यों उनना नूँ करना पया, किवें Jim Crow laws developed हुए, साउथ वेच, जिजदी करके federal government दा role again विदाया गया, और key objections है गया, कुछ political ideologies नूँ उस role नूँ बदा के, इस बारे असी गल करंगे, अपने next episode इच, रविंदर जी आज गल करन दा, तोड़ा बहुत बहुत शुक्रिया, तोड़ा साडे नाल studio इच आन दा, बहुत बहुत शुक्रिया झाल बहुत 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 शुक्रिया